साथियों नमस्कार। cbse बोर्ड कक्षा 10 की Hindi_A kshitij Bhag 2 के अंतर्गत आपका राम लक्ष्मण और परशुराम संवाद पाठ आता है। आज हम राम लक्ष्मण और परशुराम संवाद पाठ से भावार्थ को समझेंगे और ये रामचरितमानस के बालकांड से लिया गया है। ठीक है बच्चों, तो आइए हम आज इसको समझते हैं। चलिए एक एक पंक्ति को हम पढ़ेंगे और साथ में उसका अर्थ भी हम समझेंगे, यानी कि उसका हिंदी अर्थ समझेंगे, जो कि अवधी भाषा में रामचरितमानस लिखी गई है, गोस्वामी तुलसीदास ने लिखा है। तो थोड़ा सा आपको कठिनाई हो सकती है शब्दों को समझने में, लेकिन मैं एक एक शब्द आपको समझा दूंगा। भावार्थ के भी प्रश्न आते हैं तो आप कायदे से समझिएगा ताकि आपके एग्जाम में भावार्थ आपका गलत न हो, आपके पूरे पूरे अंक आपको मिल जाएं। GyansindhuClasses dot com हमारी वेबसाइट है, वहां पर आपको ये सारी सामग्री पढ़ने को मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है, टेलीग्राम चैनल से भी आप जुड़ें और फेसबुक पेज पर भी आप जुड़ें। तो नाथ शंभु धनु भंज निहारा, होई ही क्यों एक उदास तुम्हारा। आयसु काह कहिय किन मोही, सुनि रिसाई बोले मुनि कोही। भगवान राम आते हैं। भगवान राम जब शिव का धनुष टूट जाता है तो भगवान राम आते हैं परशुराम के सामने, क्योंकि परशुराम बहुत क्रोधित हैं कि शिव धनुष से उनको बड़ा प्रेम होता है। तो वो जब शिव धनुष टूट जाता है तो परशुराम जी आते हैं फरसा लेकर के और सामने खड़े होकर के सभी क्षत्रियों को धमकाने लगते हैं, क्रोधित होने लगते हैं। तो भगवान राम सामने आते हैं और कहते हैं कि हे नाथ, नाथ का अर्थ क्या होता है? नाथ। शंभुधन का अर्थ होता है शिव का धनुष, भंजनिहारा माने तोड़ने वाला, भंजनिहारा का अर्थ होता है तोड़ने वाला। शिव का धनुष तोड़ने वाला हो ही होगा क्यों कोई एक दास तुम्हारा, आपका कोई एक दास ही होगा, यानी शिव के धनुष को तोड़ने वाला आपका कोई एक दास ही होगा। आयसु काह, काह का अर्थ होता है क्या, आयस का अर्थ होता है आज्ञा। आज्ञा क्या है? कहिए किन मोही, किन माने क्यों नहीं, क्यों नहीं, मोही माने मुझसे, कही माने कहते हो। जो आज्ञा है वो आप मुझसे कहिए, आज्ञा क्या है वो मुझसे क्यों नहीं कहते। तो सुनि रिसाई बोले मुनि क्रोही, सुन करके रिसाई माने क्रोधित होकर के बोले मुनि कोही माने मुनि क्रोधी। जो क्रोधी मुनि कौन है? क्रोधी मुनि परशुराम जी हैं। वो ये वाणी सुनकर के क्रोधित होकर के बोले, क्या बोले?
कि सेवक सो जो करे सेवकाई, अरि करनी करी करी लड़ाई, सुनहु राम जेहि शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम सोरी मोरा। यानी सेवक तो वो होता है, हे राम, सेवक वो होता है जो करे सेवकाई, जो सेवा का कार्य करता है वो सेवक होता है। और अरिकरनी माने शत्रु का काम करके तो केवल लड़ाई हो सकती है। क्या हो सकती है? केवल लड़ाई हो सकती है। शत्रु का काम करके तो मात्र लड़ाई हो सकती है। तो सुनहु राम जेहि शिवधनु तोरा, हे राम सुनो, हे राम सुनो, जिसने शिव का धनुष तोड़ा है, सहस बाहु माने हजार भुजाओं वाले राक्षस, सहस्त्र बाहु राक्षस के सम माने समान, सो माने वह, रिपु मोरा वो मेरा शत्रु है। यानी सेवक तो वो होता है जो सेवकाई करता है, सेवा का कार्य करता है। अरिकरनी और शत्रुता का जो काम करता है वो तो लड़ाई ही करनी चाहिए उससे ना। और सुनो राम, हे राम तुम सुनो, यही शिवधनु तोड़ा, जिसने भी शिवधनुष तोड़ा है वो सहस्त्र बाहु के समान मेरा शत्रु है। क्या है? मेरा शत्रु है। आगे देखिए, तो सो बिलगाऊ बिहाई समाजा, न तमारे जई हैं सब राजा। सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने, बोले पर सुधरही अपमाने। तो सो बिलगाओ वो अलग हो जाए, सो माने वह, बिलगाओ माने अलग हो जाए, बिहाई समाजा, समाजा बिहाई माने त्याग कर या छोड़कर, समाजा माने समाज को, वो समाज को छोड़कर अलग हो जाए, नहीं तो उसके चक्कर में मारे जाएंगे सब राजा, सारे राजा उसके चक्कर में मारे जाएंगे। क्योंकि मुझे पता नहीं है, मुझे पता नहीं है कि किसने ये किया है, ठीक। और उससे कह दो कि वो समाज छोड़कर अलग हो जाए, नहीं तो सारे राजा मारे जाएंगे। तो सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने, अरे मुनि परशुराम जी के वचन सुनकर के लक्ष्मण मुस्करा उठे और बोले परशु धरहि अपमाने, और वो परशुराम जी का अपमान करते हुए बोले, क्या बोले कि बहुधनु ही तोरी लरिकाई, कबहु न असिरिसि कीन्ह गोसाई। यही धनु पर ममता के ही हेतु, यही धनु पर ममता के ही हेतु, सुनि रिसाई कहा भृगकुल केतु।
बहु धनुही। अब लक्ष्मण जी बोलते हैं, लक्ष्मण जी क्या कहते हैं कि बहुत सारी धनुही, धनुही का अर्थ होता है छोटे छोटे धनुष, बहुत सारे छोटे छोटे धनुष तोड़ी हैं लड़िकाई माने बचपन में, मैंने बचपन में ऐसी बहुत सारी धनुषियां धनुहियां तोड़ी हैं, बहुत छोटे छोटे ऐसे बहुत धनुष तोड़े हैं। और कबहु न असिरिस कीन गोसाई, किंतु आपने हे गोसाई, हे गोस्वामी आपने ऐसा रिस माने क्रोध, ऐसा असि माने ऐसा, रिस माने क्रोध, कीन गोसाई कबहु कभी, कभी भी आपने ऐसा क्रोध नहीं किया। देखिए बच्चों, एक एक मीनिंग आप जब समझ लेंगे तो बिल्कुल आप भावार्थ निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। और प्लेलिस्ट में आप अपना सिलेबस पूरा कीजिए, आपके लिए cbse बोर्ड Class 10th की अलग प्लेलिस्ट बना दी गई है, आप वहां से पढ़ लीजिए। जो भी आपके पिछले वीडियोस आपने नहीं देखे हैं वो भी देख लीजिए। तो यही धनु पर ममता के ही हेतु, भाई इस, इस, इस धनुष पर आपकी ममता किस कारण है, के ही हेतु, किस कारण है, हेतु का मतलब होता है कारण। इस धनुष पर आपकी ममता भाई किस कारण है। सुनि रिसाई कहा भृगुकुल केतु, भृगुकुल केतु का मतलब होता है भृगुवंश की, भृगुकुल, भृगुवंश के केतु माने ध्वजा या झंडा, ठीक है। तो ये सुनकर भृगुवंश की ध्वजा वाले, ध्वजा रूपी परशुराम जी रिसाए माने क्रोधित होकर के कहने लगे। क्या कहने लगे आगे देखिए। अब देखिए वीर रस में सारी बातें हो रही, वीर रस में, ठीक है, सारा उदाहरण वीर रस का है। तो अब, अब जो है परशुराम जी ये, ये दोहा बोलते हैं, क्या बोलते हैं? रे नृप बालक काल बस बोलत तोहि न संभार, और धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विद्युत सकल संसार। रे नृप बालक, अरे राजपुत्र, काल के कारण, काल के वश होने के कारण बोलत तो ही न संभार, तू संभाल करके कोई बात नहीं बोलता है, तू कोई भी वचन संभाल करके नहीं कहता है। और धनु ही सम त्रिपुरारी धन, धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार, इस धनु ही के समान, यानी सारे संसार, सकल संसार माने सारे संसार में विदित माने प्रसिद्ध है, सारे संसार में विदित माने प्रसिद्ध है। धनु ही सम, धनु ही के समान है, हैं? ये धनु ही सम मतलब ये क्या धनुष के समान है? अरे ये त्रिपुरारी भगवान शंकर का धनुष है जो संपूर्ण संसार में विख्यात है, ठीक है। तो लखन कहाँ हसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। और काछति लाभु जून जनु धनु तोरे, देखा राम नयन के भोरे। तो लखन कहा, लक्ष्मण ने हंसकर कहा, लखन कहा हांसी, लक्ष्मण ने हंसकर कहा हमरे जाना मेरी समझ से, हमरे माने मेरे, जाना माने ज्ञान से, यानी हमारी समझ से सुनहु देव, हे देव, हे परशुराम जी, हे भगवान सुनिए, हमारे हिसाब से, हमारी समझ से तो सब धनुष समाना, सारे धनुष एक समान होते हैं। और का क्षति, क्षति माने होता है हानि, क्षति माने हानि, का क्षति हाँ, का क्षति लाभ जून धनु तोरे, जून का अर्थ होता है पुराना, ठीक है, जून का अर्थ क्या होता है पुराना। तो क्या हानि लाभ है, पुराना धनुष तोड़ने से क्या हानि लाभ है। देखा राम नयन के भोरे, देखा राम नयन के भोरे, भगवान राम ने उसको, इसको नवीन धनुष समझ लिया था, भगवान राम ने इसको नया धनुष समझ लिया था, तो इसमें कोई हानि और लाभ नहीं है, इस धनुष को तोड़ने से कोई हानि लाभ नहीं है मेरी समझ से। लखन ने हंसकर कहा कि हमारी समझ से हे देव सुनिए, ये सब धनुष एक समान होते हैं और कोई लाभ हानि इनको तोड़ने से नहीं होता है। और फिर भगवान राम ने तो इसको नया समझ के ही उठाया था, है ना। नयन के भोरे, नयन मतलब नवीन, भोरे माने भोलेपन में नवीन समझ के इसको देखा था। तो छुअत टूट रघुपति हुन दोसु, और मुनि बिनु काज करिय कतरोसु। बोले चितई परसु की ओरा, रे सठ सुनहि सुभाउ न मोरा। छुअत टूट रघुपति नहीं दोसु, यानी छूटते ही टूट गया। छुअत, छुअत टूट, छूते ही टूट गया, रघुपति नहीं दोषु, भगवान राम का इसमें दोष नहीं है। अरे ये तो पुराना धनुष था, ये तो छूटते ही टूट गया। और मुनि बिनु काज करिए कत रोसु, हे मुनि आप बिना कारण ही किस लिए क्रोध करते हैं। कत माने क्यों, रोसु माने क्रोध, करिए माने करते हैं, बिनु काज माने बिना कारण। हे मुनिवर आप बिना कारण बिना मतलब के क्रोध क्यों करते हैं। तो बोले चितई परसु की ओरा, चितई माने देख कर, चितई माने देख कर, चितई माने देख कर, परसु परसु, परसु माने फरसे की ओर, ओरा माने ओर, फरसे की, परसु माने फरसा, परसु माने फरसा, फरसे की ओर देखकर बोले। रे सठ सुने ही सुभाव न मोरा, रे सठ, सठ माने धूर्त दुष्ट, सुनहि सुना नहीं है, मोरा माने मेरा, स्वभाव माने स्वभाव। अरे मूर्ख दुष्ट, तूने मेरा स्वभाव नहीं अभी सुना है, तू मेरे स्वभाव के बारे में अभी नहीं जानता है। कौन बोला? ये बोले परशुराम जी कि अच्छा, लक्ष्मण क्या कहते हैं कि छुअत टूट रघुपति न दोषु, ये धनुष तो छूने में ही टूट गया, इसमें भगवान राम का कोई दोष नहीं है। और मुनिबुन काज करिए कथ दोषु रोसु, आप बिना कारण के बिना मतलब के क्रोध क्यों करते हैं? तो फिर अब परशुराम बोले, चितई परस की ओरा, फरसे की ओर देखकर परशुराम बोले कि रे सठ, अरे दुष्ट बालक, तूने मेरे स्वभाव के बारे में मुझे लगता अभी सुना नहीं है, हैं? बालक बोली बधऊ नहीं तोही, केवल मुनि जड़ जान ही मोही। और बाल ब्रह्मचारी अति कोही, विश्वविदित क्षत्रिय कुल द्रोही। हे बालक, बालक बोली बधऊ नहीं तोही, बधऊ माने, बधऊ माने वध करना, वध करना या मारना। मैं तुझे बालक समझ करके, मैं तुझे बालक मान करके तुझे तेरा वध नहीं करता हूं। मैं तुझे बालक मान करके तेरा वध नहीं करना चाहता हूं, मैं तुझे नहीं मारता हूं। और केवल मुनि जड़ जान ही मोही। अरे जड़, जड़ माने मूर्ख, जड़ माने मूर्ख, जड़ का अर्थ क्या होता है? मूर्ख। केवल मुझको मुनि समझता है रे मूर्ख। बाल ब्रह्मचारी अति कोही, अरे मैं तो बाल ब्रह्मचारी हूं और अति कोही माने क्रोधी हूं। क्या हूं? क्रोधी हूं। और विश्व विदित क्षत्रिय कुलद्रोही, विश्व विदित माने संपूर्ण संसार में विख्यात, विश्वविख्यात क्षत्रिय कुलद्रोही, क्षत्रिय कुल का विनाश करने वाला, ठीक है, क्षत्रिय कुल का शत्रु, क्षत्रिय कुल का, कुल का शत्रु, द्रोही माने द्रोह करने वाला, विनाश करने वाला, विद्रोह करने वाला, झगड़ा करने वाला, क्षत्रिय के वंशों का मैं संपूर्ण संसार में विश्वविख्यात हूं। मतलब मैं विश्वविख्यात हूं, क्षत्रिय कुल द्रोही के रूप में विश्वविख्यात हूं। संपूर्ण विश्व में मुझे सब जानते हैं कि मैं क्षत्रिय कुल का नाश करने वाला हूं। तो भुजबल भूमि भूप बिनु कीन्ही, विपुल बार मही देवन दीन्ही। साहस बाहु भुज छेद निहारा, परसु क्विकलोकु महीप कुमारा। भुज बल, अपने भुजाओं के बल से, अपने भुजाओं के बल से भूमि भूप बिनु कीन्ही, इस भूमि को, इस पृथ्वी को भूप बिनु राजाओं से हीन कर दिया। कीन्ही माने किया। मैंने अपनी इन भुजाओं के बल पर इस धरती को राजाओं से, क्षत्रियों से हीन कर दिया था। और विपुल बार महि देवन दीनी, विपुल बार माने बहुत बार, महिदेव माने ब्राह्मणों को, दीन्ही माने दे डाला। अरे मैंने अपनी भुजाओं की ताकत से इस धरती पर, इस धरती को राजाओं से हीन कर दिया और राजाओं के राज्य को मैंने महिदेव, महिदेव माने होता है ब्राह्मण, क्या होता है? ब्राह्मण होता है। महिदेव का मतलब होता है ब्राह्मण, ठीक है। <clears throat> तो महिदेवन दीन्ही, मैंने बहुत बार, विपुल माने असंख्य बार, बहुत बार धरती के देव अर्थात ब्राह्मणों को ये धरती दान में दे दी है। और सहस बाहु भुज छेदनी हारा, सहस्त्र बाहु को, सहस्त्र बाहु के भुजा, भुज माने भुजाओं को, हाथों को, छेदनी हारा माने काटने वाला, परसु बिलोक महीप कुमारा, हे महीप कुमार, महीप कुमारा माने हे राजकुमार, ठीक है, महीप कुमारा का मतलब होता है राजकुमार। हे राजकुमार, तो इस फरसे को बिलोक माने देख, इस फरसे को देख, हे महीप कुमार इस फरसे को देख, मैंने अपनी भुजाओं की ताकत से इस धरती को कई बार राजाओं से हीन कर दिया है और ब्राह्मणों को दान में दे दिया है, और मैं सहस्त्र बाहु की भुजाओं को काटने वाला इस फरसा को, इस फरसे को देख, हे राजकुमार, इस फरसे को देख जिसने सहस्त्र बाहु के भुजाओं को काटा है। तो मातु पिता ही जनि सोच बस करसी महिष किशोर, और गर्भन के अर्भक दलन परसु मोर अति घोर। मातु पितहि जनि सोच बस करसी महिष किशोर, यानी कि माता पिता को सोच के वश न कर। मातु पिता ही जनि, जनि माने होता है ना, जनि का अर्थ होता है ना या नहीं। माता और पिता को सोच बस माने शोक वश, करस माने कर, महिष किशोर माने राजकुमार, राज किशोर यानी राजकुमार, ठीक है, राजकुमार। अपने माता पिता को शोक के वश मत कर हे राजा के बालक, हे महिष किशोर, तो अपने माता पिता को सोच के वश में न कर, यानी शोक मग्न मत कर। गर्भन के अर्भक दलन, गर्भन के अर्भक दलन परसु मोर अतिघोर। मेरा ये जो फरसा है, परसु माने होता है फरसा, फरसा जानते हो, फरसा एक काटने वाला, मोर माने मेरा, मोर माने मेरा, अति घोर माने भयंकर। मेरा जो ये भयंकर फरसा है ये गर्भों के अर्भकों अर्थात गर्भों के बच्चों का भी नाश करने वाला है, इसमें दया नहीं है। क्रोध से बोलते हैं राज, क्रोध से बोलते हैं कौन? क्रोध से बोलते हैं कि अरे ए बालक, ए राजा के बालक, तो अपने माता पिता को शोक के वश में मत कर, क्योंकि मेरा जो फरसा है ना ये गर्भों के भी बच्चों को मार डालने वाला है, गर्भों के भी बच्चों को काट डालता है, उनका नाश कर देता है।
बिहसी लखनु बोले मृदुबानी, अहो मुनीस महाभट मानी, पुनि पुनि मोहि देखाऊ कुठारू, चाहत उड़ावन फूकी पहारू, चाहत उड़ावन फूकी पहारू। तो बिहसी, बिहसी का अर्थ क्या होता है? बिहस माने हंसकर, बिहस माने हंसकर, हंसकर लखनु बोले, लक्ष्मण जी मृदुबानी कोमल वाणी में बोले। हंसकर लक्ष्मण जी हंसने लगे और हंसकर कोमल वाणी से बोले, अहो मुनीस, हे मुनीश्वर, महाभटमानी, भटमानी माने योद्धा मानने वाले, हे मुनीस अपने आप को महान भटमानी माने योद्धा मानने वाले, योद्धा मानने वाले, पुनि पुनि मोहि देखाओ कोठारू, कुठारू माने कुल्हाड़ यानी फरसा, कुल्हाड़ी है ना। पुनि पुनि माने बार बार, पुनि पुनि मीन्स माने, पुनि पुनि मीन्स बार बार, पुनि पुनि मीन्स बार बार, ठीक है। बार बार मुझको आप कुठारू अर्थात कुल्हाड़ी दिखाते हैं। चाहत उड़ावन फूंकी पहारू, अरे फूंक से, मुंह की हवा से आप पहाड़ उड़ाना चाहते हैं। अरे मतलब यहां पर व्यंग्य सूझा, लक्ष्मण जी हंसने लगे और बोले, क्या बोले कि हे मुनीश्वर, आप अपने आप को बहुत बड़ा योद्धा मानते हो और बार बार मुझको एक कुल्हाड़ी दिखा रहे हो, ऐसा लगता है कि फूंक के माध्यम से पूरा का पूरा पहाड़ उड़ाना चाहते हो, है ना। अरे ये आपकी भूल है। तो यहाँ कुंभड़ बतिया को नाही, और जे तर्जनी देखी मरी जाही, देखी कुठारू सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। यहाँ कुंभड़ बतिया, कुंभड़ बतिया का अर्थ होता है कद्दू, कद्दू का छोटा फल, कद्दू का छोटा सा फल, उसको बोलते हैं कुम्हड़ बतिया। कद्दू के छोटे से फल को बोलते हैं कुम्हड़ बतिया, ठीक है। तो अब लक्ष्मण जी कहते हैं अरे यहां पर और ऐसी मान्यता है कि जो कद्दू का छोटा फल हो, अगर छोटा फल कद्दू का होता है और उसको कोई उंगली दिखा देता है तो वो सूख जाता है, ठीक है, उंगली दिखाने से वो सूख जाता है। तो अब लक्ष्मण जी यही समझा रहे हैं कि यहां पर कद्दू का कोई छोटा सा फल नहीं है, कच्चा फल नहीं है जो तर्जनी, जो तर्जनी देख करके ही वो मर जाए, सूख जाए, ऐसा यहां पर कोई नहीं है। और देख कुठारु सरासन बाना, मैं कुछ कहा सहित अभिमाना।
अरे मैंने देख कुठारू सरासन बाना का अर्थ होता है, कुठारू का अर्थ है कुल्हाड़ी यानी फरसा, कुठार जिसको बोलते हैं। सरासन माने धनुष, बाना माने बाण। तो आपके हाथ में धनुष बाण और कुठार देखकर मैं कुछ, मैंने आपसे कुछ अभिमान के साथ कहा था, मैंने इसीलिए अभिमान के सहित आपसे कुछ कहा था। ये सब चीजें आपके हाथों में देख करके, धनुष बाण और सरासन ये सब देख करके ही मैंने कुछ कहा था। तो भृगुसुत समुझी जनेऊ बिलोकी, जो कुछ कहा हूं सहाऊं ऋषि की। सुर मही सुर हरिजन अरुगाई, हमरे कुल इन पर न सुराई। यानी भृगुसुत समझ, मैंने भृगुवंशी समझकर, भृगु का सुत, भृगु का पुत्र समझ करके, और जनेऊ बिलोकी माने देख करके, बिलोकी का अर्थ होता है देखना, ठीक है। मैंने आपका जनेऊ देख करके और कुछ कहां सहाऊं रिस रोकी, कि मैंने आपका जनेऊ जिसको यज्ञोपवीत बोलते हैं, मैंने आपको भृगुवंशी समझा, भृगुवंशी समझ करके और आपके यज्ञोपवीत को देखकर जो कुछ कहाऊं, जो कुछ मैं कहूं, जो कुछ मैं कहूं, सहाऊं ऋषि रोकी, आप क्रोध रोक करके सहिए, यानी आपने जो कुछ कहा मैंने क्रोध को रोक करके उसको सहा, सहाऊं रिस रोकी, रिस रोकी मतलब क्रोध रोक करके मैं सह लेता हूं आपने जो कुछ कहा। क्यों? मैंने लाज रखी मात्र आप देखिए आप जनेऊ धारण किए हुए हैं, आपको भृगुसुत हमने समझा है, तो जो कुछ आप कहते हैं मैं क्रोध को रोक कर उसको सह लेता हूं। और सुर महिसुर हरिजन अरुगाई, सुर महिसुर, सुर माने देवता, महिसुर माने ब्राह्मण। देखिए मही माने पृथ्वी होता है, सुर माने देवता, यानी जो पृथ्वी का देवता होता है उसको महिसुर कहते हैं, और महिसुर माने होता है ब्राह्मण, ठीक है, महिसुर माने ब्राह्मण होता है। तो हरिजन अरुगाई यानी देवता, ब्राह्मण और हरिजन, हरिजन माने होता है भगवान के लोग, भगवान के भक्त, अरुगाई। और गाई, गाई माने गाय, देवता, ब्राह्मण, भगवान के भक्त और गाय, गाय, गाय जानते ना, काउज, गाय। हमारे कुल इन पर न सुराई, हमारे कुल में इन लोगों पर सुराई मतलब वीरता नहीं दिखाई जाती है। हमारे कुल में इन लोगों पर वीरता नहीं दिखाई जाती है। किन पर? देवताओं पर, ब्राह्मणों पर, भगवान के भक्तों पर और गायों पर कभी भी वीरता नहीं दिखाई जाती है। हम लोग वीरता नहीं दिखाते हैं, हमारे कुल में ऐसा नहीं होता है। तो बधे पाप अप अपकीरति हारे, मारता हूँ पापरिय तुम्हारे। कोटि कुलिस सम बचन तुम्हारा, व्यर्थ धरहु धनु बान कुठारा। बधे पाप अपकीरति हारे, यानी इन्हें मारने से पाप लगता है। बधे, बधे माने मारना, ठीक है, हनन करना। पाप, पाप लगता है। अपकीरति हारे, और इनसे हार जाने पर अपकीर्ति होती है। देखिए, अगर इनको मार देंगे तो पाप लगेगा। किसको? ब्राह्मण को, देवता को, हरिजन को और गायों को। अगर मार देंगे तो पाप लगेगा, और अगर इनसे हार गए माने पराजित हो गए तो क्या होगा? अपकीर्ति होगी, अपयश होगा, बदनामी होगी। और मारता हूं पाप परिय तुम्हारे, इसलिए मारे तो भी आपके पैर ही पड़ना चाहिए। भाई मारत हूं, मारत हूं माने मारने पर भी, मारने पर भी, मारत हूं माने मारने पर भी, पा माने पैर, पैर या पांव, परिय माने पड़ना चाहिए, तुम्हारे माने तुम्हारे। अगर इसलिए आप मुझे मारें तो भी आपके पैर पड़ना चाहिए। कोटि कुलिस, कोटि माने करोड़ों, कुलिस माने वज्र, सम माने सम, वचन माने वचन, वाक्य, तुम्हारा माने आपका। आपका एक एक वचन करोड़ों करोड़ों वज्र माने वज्रों के, वज्र माने बहुत बड़ा मजबूत पत्थर, तो आपका एक एक वचन करोड़ों वज्रों के समान है। और व्यर्थ धरहु धनु बाण कुठारा, धनुष बाण और कुठार तो आप व्यर्थ ही धारण करते हैं। यानी आप इतना कड़वा बोलते हैं, आप इतना कड़वा, इतना खतरनाक बोलते हैं कि आपका एक एक वर्ड जो है वो करोड़ों वज्रों के समान है। इसलिए आप धनुष बाण और कुल्हाड़ी बेकार में ही धारण करते हैं, जब आपका हथियार आपकी वाणी ही है, इतना मजबूत बोलते हैं। तो जो बिलोकी अनुचित कहो क्षमऊ महामुनि धीर, और सुनी सरोस भृगुवंश मणि बोले गिरा गंभीर। जो बिलोकी, इन्हें देखकर अनुचित कहो क्षमऊ महामुनि धीर, अगर मैंने कुछ अनुचित कहा हो तो उसे हे धीर महामुनि क्षमा कर दीजिए। और सुनि सरोस भृगुवंश मणि बोले गिरा गंभीर, ये सुनकर के जो भृगुवंश के मणि परशुराम थे वो क्रोध के साथ गंभीर वाणी में बोले। अब आप फिर से समझिए कि बिलोक माने जो, बिलोक माने देखकर, अनुचित कहूं कहा हो, यानी मैंने आपको देखकर, आपके धनुष बाण और कुठार को देखकर जो मैंने अनुचित कहा हो तो क्षमा हो, क्षमा कीजिए महामुनि धीर, हे धीर महामुनि उसको क्षमा कीजिए। तो सुनि सरोस, सुन करके सरोस माने क्रोध के साथ भृगुवंश मणि, भृगुवंश मणि माने परशुराम जी बोले, गिरा माने वाणी, गिरा, गिरा माने वाणी, गंभीर, गंभीर वाणी के साथ बोले। क्या बोले?
कौशिक सुनऊ मंद यहु बालकु, कुटिल काल बस निज कुल घालकु, भानुवंश राकेश कलंकु, और निपट निरंकुश अबधु असंकु। कौशिक माने हे विश्वामित्र। कौशिक का अर्थ क्या होता है? कौशिक का अर्थ होता है विश्वा, विश्वामित्र, ठीक है। कौशिक का अर्थ होता है विश्वामित्र। सुनहु सुनो मंद यहु बालक, ये बालक बड़ा मंद बुद्धि का है। कुटिल, कुटिल माने टेढ़ा है, काल बस, काल के वश में होकर, मृत्यु के वश में होकर निज कुल घालक, अपने कुल का घातक बन रहा है। घालक माने घातक, अपने कुल अपने परिवार के लिए घातक बन रहा है। ये केवल मात्र काल के वश के टेढ़ा बालक अपने कुल के लिए, अपने वंश के लिए कुल घालक बन रहा है, कुल को घातक बन रहा है। और भानुवंश राकेश कलंकु, ये भानुवंश माने सूर्यवंश रूपी पूर्ण राकेश कलंकु, राकेश कलंकु, राकेश माने चंद्रमा, कलंकु माने कलंक है। ये सूर्यवंशी, सूर्यवंश रूपी पूर्ण चंद्र का कलंक है। भानुवंश राकेश कलंकु, ये सूर्यवंश का कलंकित चंद्रमा है, कलंकित चंद्रमा है। और निपट निरंकुश अबुध असंकु, निपट माने बिल्कुल, निपट का अर्थ क्या होता है? बिल्कुल, निपट माने बिल्कुल, निरंकुश, निरंकुश मतलब उद्दंड है जिस पर कोई अंकुश ही नहीं है। अबुध मूर्ख है, बुध माने विद्वान, अबुध माने मूर्ख, असंकु माने निडर है। असंकु का अर्थ क्या होता है? निडर, ठीक है। असंकु का अर्थ क्या होता है? निडर, ठीक है। चलिए, तो मतलब अब देखिए फिर से समझिए, फिर से क्या समझना है आपको कि हे कौशिक सुनहु मंद यहु बालक, हे कौशिक, हे विश्वामित्र सुनिए, ये बालक बहुत मंद बुद्धि का है, कुटिल, बहुत ही कुटिल है, टेढ़ा है, काल के वश में अर्थात मृत्यु के वश में होकर के ये निज कुल घालक, अपने परिवार का घालक, अपने परिवार का घातक बना जा रहा है। और ये भानुवंश राकेश कलंकु, ये सूर्य के वंश में, सूर्य के इस रघुवंश में, सूर्य के वंश में राकेश कलंकु, ये कलंकित चंद्रमा है। और निपट माने बिल्कुल ये निरंकुश है, उद्दंड है, मूर्ख है और निडर है, ठीक है। आगे देखिए कि काल कवलु होई है छन माही, कहूं पुकारी खोरी मोहि नाही, और तुम हट कऊ जौ चाहु उबारा, कही प्रताप बलु रोसु तुम्हारा। काल कवलु हुई है क्षण माही, अरे क्षण भर में ये काल कवलित हो जाएगा।
और काल कवलित का अर्थ क्या होता है? काल कवलु, काल कवलु, काल का कौर, काल का निवाला। कवल माने निवाला, निवाला मतलब जो आप खाना का एक निवाला खाते हो उसको कवलु कहते हैं। काल माने, काल माने मृत्यु का निवाला, काल का ये निवाला क्षण माही हो ही माने होगा क्षण माही। अरे अभी क्षण भर में ये बालक काल का ग्रास बन जाएगा। कहूं पुकारी खोरी मोहि नाही, मैं पुकार कर कहता हूं फिर मुझे दोष मत देना। खोरी माने दोष, मोहि माने मुझको, नाही माने नहीं। मैं पुकार पुकार, मैं चिल्ला चिल्ला करके कहता हूं, बाद में मुझे दोष न दिया जाए। और तुम हटकहूं जौ चाहो उबारा, तुम हटकहूं जौ चाहो उबारा, उबारा माने निकालना, इसको उबारना चाहते हो, उबारना माने बचाना। यदि आप इसको बचाना चाहते हो तो कहीं प्रताप बलु रोसु हमारा, तो हमारे इसके, हमारे कहिए, इसके, इसको कहिए माने बताइए, हमारे प्रताप के बारे में, हमारे बल के बारे में, हमारे क्रोध के बारे में, रोष माने क्रोध, हमारे प्रताप बल और क्रोध के बारे में इससे बताइए, अगर इसको तुम बचाना चाहते हो कि कौन विश्वामित्र से कहते हैं। <clears throat> अब देखिए कि लखन कहो मुनि सुजसु तुम्हारा, तुम ही अछत को बरने पारा, अपने मुंह तुम आपनी करनी, बार अनेक भांति बहु तरनी। तो लखन कहो, लखन कहो मुनि सुजसु तुम्हारा, तो लक्ष्मण जी ने कहा कि हे मुनि, सुजसु माने सुयश, तुम्हारा माने आपका, आपका सुंदर यश, सुजसु सुंदर यश, तुम ही अक्षत को बरनई पारा। हम्म, पारा माने दूसरा, अरे आप ही इसको अक्षत, आप तुम ही अक्षत तुम्हारे रहते, को बरनई पारा, और दूसरा कौन इसका वर्णन कर सकता है। लखन कहो मुनि, अब लक्ष्मण जी हंसते हुए बोलते हैं, क्या बोलते हैं व्यंग्य करते हुए कि अरे मुनि, आपका जो सुयश है वो आपके रहते दूसरा कौन इसका वर्णन कर सकता है। पारा का मतलब बरनई पारा, दूसरा, दूसरा कौन इसका वर्णन कर सकता। तुम्हें अच्छा तुम्हारे रहते हुए, अरे अपने मुंह तुम आपनी करनी, अपने मुख से अपनी ही करनी, अपने मुख से अपनी ही करनी, बार अनेक भांति बहुबरनी। आप बार अनेक, अनेक बार आपने बहुत भांति अभी ही वर्णन कर दिया, यानी अभी अभी अनेक बार अनेक भांतियों से बहुत वर्णन किया है आपने, अपने ही मुंह से अपनी, अपनी सफाई दी है, अप-, अपने ही मुंह से आप अपनी करनी को आपने अभी बखाना है ना, तो आपने तो अभी तमाम प्रकार से वर्णन किया है इसको। आगे देखिए तो नहीं संतोष तपुनि कछु कहू, जनि रिसरो की दुसह दुख सहु, और वीर व्रती तुम धीर अछोभा, गारी देत न पावहु शोभा। नहीं संतोष, अगर आपको संतोष नहीं है, अगर आप संतुष्ट नहीं हैं, तो पुनि कछु कहू, पुनि माने दोबारा, आप कुछ दोबारा कहिए। और जनि रिस रो की दुसह दुख सहु, और जनि माने मत, रिस माने क्रोध, रोकी, आप आप क्रोध रोक कर असह्य दुख मत सहिए। जनि रिस क्रोध रोक कर, जन रिस रोक, जनि माने नहीं, रिस रोक, क्रोध को रोक कर, दुसह माने असहनीय दुख सहु, आप असहनीय दुख मत सहो। जनि माने नहीं, देखिए ढंग से समझिए, जनि का अर्थ है नहीं, रिस माने क्रोध, रोक माने रोक कर, दुसह माने असहनीय, दुख माने दुख को, साहु माने सहो। आप क्रोध को रोक करके असह्य दुख मत सहो। और वीर व्रती, आप वीरता का व्रत धारण करने वाले हैं, तुम धीर अक्षोभा, तुम धैर्यवान हो, अक्षोभा क्षोभ रहित हो, क्षोभ माने हलचल, क्षोभ रहित हो, गाली देत न पावहु शोभा, गाली देते शोभा नहीं पाते आप, आप गाली देते शोभा नहीं पाते, आप गाली देते हुए अच्छे नहीं लगते हैं। अगर आपको संतोष नहीं हुआ है इतनी सब अपना वर्णन करने के बाद भी, तो आप क्या है, आप अपना क्रोध रोक करके असहनीय दुख मत सहो, वीरव्रती हो आप, क्षोभ रहित हो आप, धैर्यवान हो आप, तो आप गाली देते हुए शोभा नहीं पाते, आप सुशोभित नहीं होते हैं गाली देते हुए, आपको गाली शोभा नहीं देती। आगे देखिए, सूर समर करनी करही न जना कहीं न जना वहीं आप, और विद्यमान रन पाई रिपु कायर कथहि प्रताप। लक्ष्मण जी विश्वामित्र से कहते हैं कि सूर, सूर, सूर का अर्थ जानते हो? सूर माने होता है, सूर माने होता है वीर। समर करनी करिए, समर माने युद्ध में, करनी करही, अरे जो शूरवीर युद्ध में करनी करते हैं, जो सूरवीर युद्ध में अपनी वीरता दिखाते हैं, कहीं न जनावहीं आप, आप माने अपने आप को, अपने आप को वो कहकर नहीं जनाते हैं। और विद्यमान रण पाई रिपु, विद्यमान रण यानी युद्ध में उपस्थित होकर पाई रिपु शत्रु को प्राप्त करके कायर कथई प्रताप, कायर ही अपने प्रताप की डींग मारा करते हैं। शत्रु को युद्ध में उपस्थित पाकर के कायर ही अपने प्रताप की डींग मारा करते हैं। और सूर जो होते हैं, शूरवीर होते हैं, युद्ध में शूरवीरता का कार्य करते हैं, अपने आप का बखान नहीं करते हैं। इसलिए आप भी अपना बखान मत कीजिए विश्वामित्र परशुराम जी।
तुम तो कालु हाँक जनु लावा और बार बार मोहि लागी बोलावा, सुनत लखन के बचन कठोरा, परसु सुधारी धरऊ कर घोरा। वाह, क्या वर्णन किया है तुलसीदास जी ने कि अब, अब विश्वामित्र क्रोध से, वो सॉरी सॉरी विश्वामित्र नहीं, परशुराम क्रोध से बोले, क्या बोले, तुम तो, तुमको तो काल हाँक करके यहां ले आया है, ऐसा लगता है कि आपको मौत बुला करके यहां लाई है, आप तो मानो काल को हाँक कर लगा करके बार बार उसको मेरे लिए बुलाते हैं, बार बार मोहि लाग बुलावा, है ना, आप तो मानो काल को हाँक लगा करके बार बार उसे मेरे लिए बुलाते हैं। सॉरी, यहां पर लक्ष्मण जी कहते हैं तो लक, सुनत लखन के बचन कठोरा पर सुधार धरे कर कोरा, मतलब लक्ष्मण जी के कठोर वचन सुनकर ही परशुराम ने अपने भयानक फरसे को सुधार कर हाथ में रख लिया। ठीक है, फरसे को बहुत कायदे से सुधारा और हाथ में रख लिया। किसने? परशुराम ने। आ, तो अब ये जब लक्ष्मण जी ने क्या कहा, लक्ष्मण जी ने कहा कि आप तो ऐसा लगता है कि काल को हाँक कर यहां ले आए हैं। जनु माने मानो, यहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार है, जनु जानो मन मानो जहां आ जाता है वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो मुझे लगता है बार बार आप मेरे लिए काल को बुला रहे हैं। तो लक्ष्मण जी के ऐसे कठोर वचन सुनकर के अपना फरसा सुधार करके अपने हाथों में ले लिया। अब देखिए, तो अब जनि देई दोसु मोहि लोगु, कटुबादी बालक बध जोगु, बाल बिलोकी बहुत मई बाचा, अब यहु मरनिहार भा साचा। बात देखिए, अब परशुराम क्या बोलते हैं और बोले अब लोग मुझे दोष न दें। जनि माने ना, अभी बताया ना, जनि माने ना, दे दोसु, दोसु माने दोष, अब लोग मुझे दोष न दें। कटुवादी, कड़वा बोलने वाला, बालक वध योग्य, ये बालक वध करने ही योग्य है। और बाल बिलोक बहुत मैं बांचा, मैंने इसको बाल बिलोक, बाल बिलोक, बिलोक माने देख करके या समझ करके, ठीक है, मैं इसको बालक समझ करके मैंने इसको बहुत बांचा, बहुत बचाया। बांचा का अर्थ होता है बचाया, बचा माने बचाया, मैंने इसको बहुत बचाया। अब यह मरनिहार भा सांचा, अब ये मुझको लगता है मरनिहार माने मरने को ही आया है, ये मरने वाला है, सांचा माने सच में, अब मुझको लगता है सच में ही ये मरने वाला है, ठीक है, अब मुझे लगता है सच में ही ये मरने वाला है, समझ गए आप। आगे देखिए, तो कौशिक कहा क्षमीय अपराधु, बाल दोष गुण गनहि न साधु, खर कुठार मैं अकरुण क्रोही, और आगे अपराधी गुरुद्रोही। कौशिक ने कहा, विश्वामित्र ने कहा कि अपराध क्षमा कर दीजिए, क्षमीय अपराधु, अपराध क्षमा कर दीजिए। बाल दोष गुण गनहिन साधु, बालकों का दोष, बाल दोष, बालकों का जो दोष होता है वो स-, और गुण जो होते हैं, गुण माने गुण, गण ही माने गणना नहीं करते हैं साधु लोग। जो साधु लोग होते हैं वो बालकों के दोष की गणना नहीं करते हैं। और खर कुठारू, खर कुठार, खर माने तीखी धार वाला, कुठार माने आपका फरसा। मैं अकरुण क्रोही, मैं दयारहित और क्रोधी, और आगे अपराधी गुरुद्रोही, और ये गुरुद्रोही और मैं अपराधी, और अपराधी मेरे सामने। तो जब विश्वामित्र ने कहा कि भाई अपराध क्षमा कर दीजिए, बालकों के गुण और दोष साधु लोग नहीं गिनते हैं, तब परशुराम भैया क्रोधित हो गए। अब परशुराम जी क्या बोले कि खर कुठार में अकरुण क्रोही, तीखी धार का कुठार है, खर कुठार, तीखी धार का मेरा कुठार यानी फरसा है, और मैं अकरुण हूं, अकरुण माने दया रहित हूं, क्रोही हूं, क्रोधी हूं। आगे अपराधी गुरुद्रोही, और आगे ये गुरुद्रोही है, आगे मेरे आगे मेरे सामने ये अपराधी और गुरुद्रोही मेरे सामने उत्तर दे रहा है, यानी तीखी धार का फरसा है और मैं दया रहित और क्रोधी, और ये गुरुद्रोही और अपराधी मेरे सामने उत्तर क्यों दे रहा है, यानी मुझसे जबान क्यों लड़ा रहा है ये। तो उतर देत छोड़ो बिनु मारे, केवल कौशिक सील तुम्हारे, न त एही काटी कुठार कठोरे, गुरही उरिन हो त्यों श्रम थोरे। क्या मतलब इसका निकलता है कि उत्तर देते ही, उत्तर देत छोड़ो बिनु मारे, इतने पर भी, इतने पर भी मैं इसे बिना मारे छोड़ रहा हूं। इतना उत्तर ये दे रहा है, हर बात का ये उत्तर दे रहा है, इतने पर भी मैं इसको बिना मारे छोड़ रहा हूं। केवल हे कौशिक शील तुम्हारे, हे कौशिक, हे विश्वामित्र, शील माने होता है प्रेम, ठीक है, हे विश्वामित्र आपके प्रेम के वश, मात्र आपकी मित्रता के कारण मैं इसे छोड़े दे रहा हूं बिना मारे। न त यही, यही माने यहां पर, नहीं तो यहीं पर काटी कुठार कठोरे, इस कठोर कुठार से, इस कठोर फरसे से इसको काट कर थोड़े ही गुरही कुठार कठोरे गुरही उरिन होते श्रम थोरे। गुरही माने गुरु के, उरिन माने ऋण से उऋण हो जाता, मैं गुरु से उऋण हो जाता श्रम थोड़े, थोड़ी ही मेहनत में, नहीं तो मैं इसको काट कर इस फरसे से और परिश्रम, बिना परिश्रम के बहुत ही कम मेहनत से मैं गुरु के ऋण से उऋण हो जाता।
तो गाधि सूनु कहा हृदय हसी, मुनि हरिय रई सूझ, और अयमय खाण न ऊख में अजहु न बूझ अबूझ। गाधि सून कह हृदय हसी, गाधि सून विश्वामित्र जी ने हृदय में हंसकर कहा, गाधि सून कह हृदय हंसी, विश्वामित्र ने हृदय में हंसकर कहा, मुनि हरिय हरियरई सूझ, मुनि हरियरई सूझ। कहने का मतलब ये है, विश्वामित्र ने हृदय में हंसकर ये कहा कि मुनि को हरा ही हरा सूझ रहा है, यानी सब जगह विजयी होने के कारण राम लक्ष्मण को भी छत्री ही समझ रहे हैं, हैं? ये इनको सब हर जगह हरियरई सूझ, हरियरई का मतलब होता है हरा हरा, यानी सावन में अंधे को हरा हरा ही सूझता है। तो गाज सुन मन के अंदर हंसे, मतलब विश्वामित्र जी मन के अंदर ही हंसे और हंसकर मन के अंदर ही कहा कि मुनि को सब हरा हरा सूझ रहा, हरा हरा दिखाई दे रहा है। इन लक्ष्मण और राम को भी ये, ये सब छत्री समझ रहे हैं, है ना। और अयमय, अयमय मतलब लोहमय, अयमय का अर्थ होता है लौहमयी, ठीक है, लोहे से बनी हुई, फौलाद की बनी हुई। खाड़, खाड़ मतलब खड़ग। ऊखमय, ऊखमय अजहु न बूझ अबूझ, ऊख की रस की खाड़ नहीं है, यानी केवल फौलाद की ये, किंतु ये जो लोहमयी केवल फौलाद की बनी हुई खाड़ माने खाड़ा या खंग, ऊख की यानी रस, ऊख माने होता है गन्ने की, रस की खांड नहीं है जो मुंह में लेते ही गल जाए। खेद है मुनि अब भी बेसमझ बने हुए हैं कि इनके प्रभाव को नहीं समझ रहे हैं। किसके? राम और लक्ष्मण। आप फिर से समझिए इसको कि अयमय खांड, अब देखिए हम कायदे से आप समझ लीजिए, फिर मत कहना कि समझ में नहीं आया। देखिए अयमय का अर्थ क्या होता है? लौहमयी। खांड का मतलब होता है शक्कर, चीनी यानी शुगर। ये लौहमयी अर्थात लोहे की बनी हुई शक्कर है, न ऊखमय। ये ऊखमय नहीं है, अर्थात गन्ने की बनी हुई शक्कर नहीं है, ये लोहे की बनी शक्कर है, और लोहे की बनी शक्कर गलती नहीं है। अजहू न बूझ अबूझ, अब तक भी इस बूझ को समझ नहीं पाए हैं। आज तक, अभी तक इस दुख है मुझे कि ये बूझ माने इस पहेली को अबूझ नहीं समझ पाए हैं कि ये जो भगवान राम और लक्ष्मण हैं ये क्षत्रिय नहीं हैं, ये पुरुषोत्तम हैं, अवतार हैं। ये बात इनको समझ में अभी भी नहीं आई है। ये लोहे की बनी शक्कर को गुड़ की शक्कर, गन्ने की शक्कर बनी हुई जो, जो गल जाती है तुरंत वो समझ रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है।
तो कहेउ लखन मुनि सीलु तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। माता पिता ही उरिन भयनी के, और गुरु ऋनु रहा सोच बड़ जी के। लक्ष्मण जी ने कहा कि हे मुनि, आपके शील को कौन नहीं जानता। कहेउ लखन मुनि सील तुम्हारा। कहेउ लखन, लक्ष्मण जी बोले कि हे मुनि, सील तुम्हारा, आपका जो सील है, को नहीं जानत विदित संसारा, कौन नहीं जानता है, संपूर्ण संसार में विदित है, संपूर्ण संसार में विख्यात है, प्रसिद्ध है। माता पिता ही उऋण भय नीके, माता पिता से तो अच्छी तरह उऋण हो ही गए। अब गुरु ऋण रहा, गुरु का ऋण रहा, जिसका जी में बड़ा सोच लगा है, आपको बहुत ज्यादा सोच लगा हुआ है, है ना, कि अब केवल गुरु का ऋण शेष बच गया है और आपके जी पर इसका बहुत बड़ा बोझ रह गया है, है ना। चलिए, तो सोजनु हमारे ही माथे काढ़ा, दिन चली गए ब्याज बड़ बाढ़ा। अब वानी व्यवहरिया बोली, तुरत देऊं मैं थैली खोली। यानी सोजनु हमरे माथे काढ़ा, वो मानो हमारे ही मत्थे काढ़ा है था। दिन चली गए ब्याज बढ़ बाढ़ा, बहुत दिन बीत गए और इससे बहुत ब्याज बढ़ गया होगा। अब आनी बेवहरिया बोली, अब किसी हिसाब करने वाले को बुला लाइए। बेवहरिया बोली माने किसी हिसाब करने वाले को बुला लाइए, तुरंत देऊं मैं थैली खोली, मैं तुरंत ही थैली खोल कर दे दूं। आए किसी हिसाब करने वाले को बुला लाओ, मैं भी थैली खोल कर दे देता हूं। ऐसा लगता है कि गुरु का ऋण आपका रहा होगा तो वो मेरे माथे सब चढ़ा दिया, ब्याज बढ़ा दिया। अब जाओ किसी व्यवहारिया को बुला के लाओ, हिसाब करने वाले को बुला के लाओ, मैं तुरंत थैली खोल कर दे दूं। तो सुनी कटु बचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। भृगुबर परसु देखावहु मोही, विप्र बिचारी बचौ नृपुदोही। सुनी कटु बचन, सुनी कटु वचन, कड़वे वचन सुनकर, कड़वे वचन सुनकर, तो सुनी कटु वचन कुठार सुधारा। लक्ष्मण जी के कड़वे वचन सुनकर के लक्ष्मण जी के कड़वे वचन सुनकर के कुठार सुधारा मतलब अपना कुठार संभाला, हाय हाय सब सभा पुकारा और सारी सभा हाय हाय कहकर पुकार उठी, भृगुबर परसु देखावहु मोही। भृगुवर, हे भृगुश्रेष्ठ, आप मुझे फरसा दिखा रहे हैं, यानी आप मुझे फरसा दिखा रहे हैं भृगुश्रेष्ठ। विप्र विचार बचौ नृप दोही, मैं ब्राह्मण समझकर बचा रहा हूं, पर हे राजाओं के शत्रु, मैं ब्राह्मण समझ के बचा रहा हूं, यानी आपको तरह दे रहा हूं, मैं आपको छूट दे रहा हूं, आपको मैं ब्राह्मण समझ रहा हूं, इसलिए। मिले न कबहु सुभट रन गाढ़े, दुज देवता घर ही के बाढ़े। अनुचित कही सब लोग पुकारे, रघुपति सयन ही लखनु निवारे। मिले न कबहु सुभट रन गाढ़े, यानी आपको कभी रणधीर बलवान वीर नहीं मिले, कभी भी आपको रणधीर बलवान वीर नहीं मिले। सुभट, सुभट माने योद्धा, रन माने रण माने रण में, युद्ध में, गाढ़े माने मजबूत बलवान। अरे आपको कभी मजबूत योद्धा रण में नहीं मिले। द्विज देवता घर ही के बाढ़े, हे ब्राह्मण देवता आप घर में ही बड़े हैं, बाढ़े माने बढ़े हुए हैं। हे ब्राह्मण देवता आप तो घर के बाढ़े हुए हैं, आप तो घर में ही पले बढ़े हैं। अनुचित कही सब लोग पुकारे, ये सुनकर अनुचित है, अनुचित है, ठीक नहीं है कहकर के सब लोग पुकार उठे। रघुपति सैन लखन निवारे, और रघुनाथ जी ने इशारे से ही लक्ष्मण को रोक दिया। निवारे माने रोक दिया, रघुपति माने राम ने, सैन ही माने शयन, शयन माने होता इशारा, ठीक है, शयन माने होता इशारा, इशारा इशारा, शयन माने इशारे से ही लखन को निवारे माने रोक दिया। निवारे का अर्थ होता है रोकना, इशारे से ही लक्ष्मण को रोक दिया कि लक्ष्मण रुको, ऐसा ना करो यार। तो लखन उतर आहुति सरिस, भृगुबर कोप कृसानु, बढ़त देखि जल सम बचन बोले कृपा निधान। यहां पर उपमा अलंकार है कि लक्ष्मण के उत्तर से, लखन उतर, लक्ष्मण के उत्तर से आहुति सरिस, जो आहुति के समान थे, सरिस माने समान, और जहां पर समान लग जाए वहां उपमा अलंकार। भृगुबर कोप कृसान, और भृगुबर माने परशुराम जी का जो कोप माने क्रोध है, कृसान माने अग्नि को, अग्नि को बढ़ते देख करके, बढ़त देख जल सम वचन, जल के समान ठंडे वचन बोले रघुकुल भानु, रघुवंश के भानु श्री राम वचन बोले। क्या वचन बोले, अब क्या बोलते, वचन बोले मतलब क्षमा मांगने लगे, विनती करने लगे, है ना, विनती करने लगे और क्षमा मांगने लगे, ठीक है। यानी लखन का उत्तर जो था वो आहुति के समान था। जो लखन बोल रहे थे, जो लक्ष्मण बोल रहे थे, वो जैसे अग्नि में आहुति डालो वैसे था, और जो परशुराम का क्रोध था वो तो अग्नि के समान ही जल रहा था, उनका क्रोध अग्नि के समान प्रज्वलित हो रहा था। और इनके जो वचन थे वो बिल्कुल आहुति के समान, और जब अग्नि में आहुति डालो तो अग्नि और प्रज्वलित होती है, लेकिन बीच में ही जल के समान, पानी के समान भगवान राम जो रघुवंश के रघुवंश के सूर्य हैं, वो जल के समान वचन बोले, यानी सबको शांत कराने लगे, जल के समान वो शांत होंगे। तो बच्चों, आज का टॉपिक आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए, और इसे पढ़ने के लिए और इसकी पीडीएफ पाने के लिए आप हमारी वेबसाइट का जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है वहां से जाकर के आप वेबसाइट पर इसको पढ़ भी सकते हैं और इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। एक बार सब्सक्राइब, शेयर और लाइक जरूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक सब्सक्राइब इसलिए कीजिए क्योंकि यहां पर चलती हैं डेली लाइव क्लासेस।